नमस्कार, आप देख रहे हैं biz tak और मैं हूं आपके साथ श्रेया ठाकुर। फायदे के फंड के इस स्पेशल एपिसोड में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। शेयर बाजार में बीते कुछ वक्त से जो हालात है उसने अच्छे अच्छों को डमाडोल कर दिया है। बाजार हिचकोले खा रहा है, ऐसे में investors परेशान हैं। mutual funds को लेकर investors को इस मूड माहौल में क्या रणनीति अपनानी चाहिए, पोर्टफोलियो को कैसे मैनेज करना चाहिए, जानेंगे इन्हीं सारे सवाल के जवाब इस वीडियो में। और ये सब समझाने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं आज Hitesh Thakkar, acting CEO at ITI mutual fund. Sir, बहुत बहुत शुक्रिया biz tak को अपना समय देने के लिए।
धन्यवाद।
जी सर। सर, सबसे पहला मेरा सवाल तो यही बन रहा है कि एक अप्रैल से शुरू हो रहे नए फाइनेंशियल ईयर में mutual funds investors को क्या रणनीति अपने, अपनानी चाहिए, क्या करना चाहिए इनको?
सो, पिछले दो महीनों से मार्केट में काफी उतार चढ़ाव है, आ, काफी वॉलेटिलिटी हम लोगों ने देखी है, परंतु भा, भारत का पर से हम देखें तो भारत का फ्यूचर बहुत ब्राइट है। जीडीपी भारत का 3.73 ट्रिलियन डॉलर है, फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी है। सो लॉन्ग टर्म हम देखा जाए तो investors के लिए मार्केट में बने रहना बहुत ही फायदेमंद रहेगा।
जी।
एसेट एलोकेशन बहुत जरूरी है, क्योंकि एज ए इन्वेस्टर मेरे कुछ फाइनेंशियल प्लानिंग्स रहते हैं। वो फाइनेंशियल प्लान के हिसाब से जो भी फाइनेंशियल गोल मैं अचीव करना चाहता हूं उसको एसेट एलोकेशन करना बहुत जरूरी है।
हम्म।
तो मुझे जो भी मुझे नया मनी निवेश करना है वो मुझे equity, debt, FD, real estate, gold ऐसे अलग-अलग एसेट में मुझे एसेट एलोकेशन करना चाहिए। सो मेरा मानना है हर एक इन्वेस्टर को अपना एसेट एलोकेशन जरूर से देखना चाहिए और उसको रिव्यू करना चाहिए। जो नया पैसा उनको निवेश करना है वो पैसा Mutual Fund में SIP या एसटीपी थ्रू इक्विटी में इन्वेस्ट करना चाहिए।
हम्म।
अगले पांच साल में जो भी निवेशक ने मार्केट में इन्वेस्ट किया है उनके लिए रिस्क एडजस्टेड रिटर्न बहुत अच्छा मिलेगा। भारत की इकोनॉमी फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी है, बहुत सारे इंडिकेटर्स बहुत पॉजिटिव है भारत के लिए। सो मेरा मानना है हमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, परंतु इंस्टॉलमेंट में SIP थ्रू करना चाहिए।
इंस्टॉलमेंट में SIP के थ्रू आपने हिदायत दी है हमारे निवेशकों को, investors को। लेकिन सर, आपने उतार चढ़ाव का भी जिक्र किया अभी शेयर बाजार में जिस तरह से उतार चढ़ाव का दौर चल रहा है, तो क्या investors को अपने पोर्टफोलियो में इक्विटी mutual funds का हिस्सा कम करना चाहिए, क्या लगता है आपको?
सो देखिए, ये उतार चढ़ाव है ना, वो मार्केट का पार्ट है। एज ए इन्वेस्टर जब मैं डिसाइड करता हूं मुझे मार्केट में इन्वेस्ट करना है तो उतार चढ़ाव रहने ही वाला है। सो उतार चढ़ाव से हमें डरना नहीं चाहिए, बट हमें उसको दोस्त बनाना चाहिए। वो जैसे बोलते हैं ना ईसीजी रिपोर्ट, ईसीजी रिपोर्ट जब हम निकालते हैं तो उसमें अप्स एंड डाउन्स दिखता है, इसका मतलब आदमी लाइव है।
हम्म।
सिमिलरली मार्केट में उतार चढ़ाव रहने ही वाला है। वो उतार जब निवेशक का गोल पांच साल सात साल का इन्वेस्टमेंट का है तो उस उतार चढ़ाव से डरना नहीं चाहिए। Mutual Fund में इन्वेस्ट करके हम पांच साल से सात साल का होराइजन रखते हैं तो मार्केट अच्छा रिटर्न देता ही है। और जैसे चाइनीज बम्बू है, चाइनीज बम्बू में क्या होता है, उसको ग्रो होने में थोड़ा टाइम लगता है, बट जब वो ग्रो होना शुरू करता है तो वो 80 फीट तक जाता है।
जी। जी। हम्म।
वैसा ही कुछ है हमारे मार्केट का।
हम्म।
सो हमें इन्वेस्टर को एसेट एलोकेशन देख के है मार्केट में बने रहना चाहिए और उतार चढ़ाव से जरा भी डरने की जरूरत नहीं है।
बिल्कुल सर, लेकिन क्या इक्विटी फंड्स में हमारा जो हिस्सा है उसको हमें कम करना चाहिए या फिर डेट फंड्स, क्या करना चाहिए? कौन सी दूसरी कैटेगरीज पर हमें फोकस बढ़ाना चाहिए?
So large cap, balance advantage fund, ये कैटेगरीज को अभी हम देख सकते हैं। जिस तरीके से मार्केट में उतार चढ़ाव है, वॉलेटिलिटी है, अगले कुछ महीने ये वॉलेटिलिटी रहने वाली है। सो लार्ज कैप है या बैलेंस एडवांटेज फंड है, ये कैटेगरी में निवेशक अपना नया पैसा डाल सकते हैं।
हम्म।
पुराने पैसों के लिए एसेट एलोकेशन या पोर्टफोलियो रीबैलेंसिंग करना है तो जरूर कर सकते हैं, बट मेरा मानना है अगले पांच छह महीने के बाद मार्केट बहुत पॉजिटिव है। जिस तरीके से भारत ग्रो हो रहा है, मार्केट बहुत पॉजिटिव है, हमें निवेश बनाए रखना चाहिए, एसेट एलोकेशन भूलना नहीं चाहिए हमें।
हम्म।
एसेट एलोकेशन पे हमें फोकस, आ, उस, उसको फोकस में रखना चाहिए। सर, मुझे आपकी एक बड़ी अच्छी बात लगी जब आपने ईसीजी रिपोर्ट का एग्जाम्पल दिया कि जो उतार चढ़ाव हमें ईसीजी रिपोर्ट में देखने को मिलता है वैसे ही बाजार में देखने को मिलता है, that is the part of market. लेकिन सर, इस, इसको देखते हुए क्या लग रहा है आपको कि टैक्स सेविंग के लिए ई एल एस एस को आप कैसे देखते हैं?
सो, अभी इनकम टैक्स के हिसाब से दो रिजीम है, ओल्ड रिजीम और न्यू रिजीम।
हम्म।
ओल्ड रिजीम में जब आप सेक्शन 80C में डिडक्शन के लिए इन्वेस्टमेंट करते हो, वहां पे एक लाख पचास हजार की लिमिट है। नाउ एक लाख पचास हजार आपको जो इन्वेस्ट करना है उसमें वेरियस ऑप्शंस हैं इन्वेस्टर के पास, जैसे ई एल एस एस हो गया और बाकी सारे प्रोडक्ट्स है।
हम्म। हम्म।
मेरा मानना है कोई निवेशक टैक्स बेनिफिट भी चाहता है और वो मार्केट में इन्वेस्ट भी करना चाहता है तो ई एल एस एस जैसा कोई प्रोडक्ट नहीं है। E L S S tax savings भी करता है और अच्छा रिटर्न भी देता है।
हम्म।
जैसे लास्ट दस साल का हम ट्रैक रिकॉर्ड देखें तो ई एल एस एस कैटेगरी ने सोलह परसेंट से रिटर्न दिया हुआ है और इसका लॉक इन पीरियड भी तीन साल का है।
हम्म। जी, तो, अ, हम्म।
सो तीन साल के बाद आप वो पैसा जो भी इन्वेस्ट किया है वो आप विड्रॉ कर सकते हो।
हम्म।
परंतु मैं ये कहूंगा कि इन्वेस्टमेंट तीन से पांच साल हमें रहना चाहिए।
हम्म।
सिक्सटीन परसेंट जो रिटर्न दिया है वो पास्ट में दिया है, हालाँकि उसकी कोई गारंटी नहीं है, बट ट्रैक रिकॉर्ड कहता है कि ईएलएसएस सबसे अच्छा टैक्स सेविंग ऑप्शन अवेलेबल है इन्वेस्टर्स के लिए, जब उन्होंने ओल्ड रिजीम टैक्स सेविंग्स के लिए किया हुआ है।
तो कह रहे हैं सर आपकी तीन से पाँच साल का समय तो हमें ई एल एस एस में देना ही चाहिए, उससे ज़्यादा का समय हम दे सकते हैं लेकिन उससे का उससे कम समय नहीं होना चाहिए।
हाँ, सो इनकम टैक्स के हिसाब से तीन साल के बाद आप विड्रॉ कर सकते हो पैसा, बट मैं जरूर कहूँगा कि रिटर्न अच्छा और मार्केट में बने रहेंगे।
हम्म, हम्म।
वो बोलते हैं ना, time in the market not timing in the market, तो उस तरीके से ईएलएसएस में हम निवेश कर सकते हैं और टैक्स सेविंग्स के लिए सबसे अच्छा ऑप्शन है।
hmm. हम्म।
बिल्कुल sir, time in the market not timing in the market. बिल्कुल सर। अब जो अगला सवाल है सर वो मेरा पर्सनल फेवरेट भी है, आ, मेरा ही सवाल मान लें आप कि अगर किसी युवा को जो 25 या 26 साल का हो उसे 5 साल में अपना घर खरीदना हो तो वो किस तरह से निवेश करे, क्या प्लानिंग करे वो?
बहुत अच्छा सवाल है ये, फाइनेंशियल प्लानिंग के लिए बहुत जरूरी है। हाउसिंग रिक्वायरमेंट्स हम सबकी रहती है और हमें टाइम पे हम जब प्लान करते हैं तो फाइनेंशियल प्लानिंग बहुत प्रॉपर से होता है। सो, उसमें हमें एक एग्जांपल लेके समझना चाहिए कि लेट से हम पाँच साल के बाद एक घर खरीदना चाहते हैं जिसका एक करोड़ का वैल्यू है। सो, उसमें यूजुअली बैंक से हमें लोन मिलता है एटी परसेंट, तो मान लो कि आप अस्सी लाख का लोन ले रहे हो, आपको डाउन पेमेंट के लिए बीस लाख की जरूरत है। सो, आप अगले पाँच साल तक मंथली कुछ निवेश करो ताकि आपका बीस लाख का कॉर्पस हो जाए। सो, हम सपोज एज्यूम करते हैं कि मार्केट में मैंने जो SIP की है mutual fund में और उसमें बारह टका रिटर्न मिलता है अगले पाँच साल में, तो मुझे पच्चीस हजार की SIP करनी चाहिए जिसकी वैल्यू बीस लाख बासठ हजार हो जाएगा पाँच साल के बाद।
जी। हम्म, हम्म।
नाउ सिमिलरली आप डाउन पेमेंट चालीस लाख का करना चाहते हो, आप सिक्सटी सिक्सटी लैक्स ओनली आप लोन लेना चाहते हो, तो आप वही SIP पच्चीस हजार का पचास हजार से कर लो, तो आपका अमाउंट चालीस लाख बन जाएगा पाँच साल के बाद और आप आसानी से घर खरीद सकते हो।
हम्म। हम्म।
तो सर मिनिमम मंथली पच्चीस हज़ार तो SIP में देने ही होंगे अगर आपको पाँच साल में एक, एक करोड़ का घर खरीदना है तो।
करेक्ट।
हम्म।
सर लेकिन रिटायरमेंट की भी चिंता अभी से युवा को भी सताने लगती है, रिटायरमेंट के लिए कैसे प्लानिंग करें? अभी मान लीजिए पच्चीस से तीस साल बाद रिटायर होने वाली किसी भी शख्स को मोटे तौर पर कितने कॉर्पस की ज़रूरत होगी, इसे कैसे हासिल किया जा सकता है, इस पे क्या कहेंगे आप?
सो, मेरा मानना है कि जिस तरीके से इन्फ्लेशन है, जिस तरीके से आ, हमारा स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ रहा है, जिस तरीके से लाइफ एक्सपेक्टेंसी बढ़ रहा है, उस तरीके से कोई आदमी मेट्रो सिटी में रहता है तो कोई भी लोन नहीं है तो उसको मंथली एक लाख रुपया तो लगेगा अगले तीस साल के बाद।
हम्म।
हर मंथ उसको एक लाख रुपया तो चाहिए अपने एक्सपेंसेस यू नो मीट करने के लिए।
हम्म।
सो, हम एक एग्जांपल लेते हैं कि हमारा लेट से आपका एज ट्वेंटी सिक्स ईयर है रिटायरमेंट आप साठ साल पे होना चाहते हो आप मेट्रो सिटी में रह रहे हो आपको एक लाख की मंथली जरूरत है सो आप आज से SIP से प्लान करना होगा।
हम्म। हम्म।
और SIP इतना अच्छा ऑप्शन है जो Mutual Fund में अवेलेबल है सबके लिए कि एक दो हजार एक सौ रुपए की SIP करो आप और आपको twelve percent suppose compounded annual growth rate से आपका पैसा बढ़ रहा है मार्केट में Mutual Fund में एक एजम्पशन पे हम बोलते हैं तो आपका कॉर्पस एक करोड़ का हो जाएगा आप जब साठ साल के हो जाओगे तो।
हम्म।
तो आप अगले बीस साल यानी आप अस्सी साल तक अस्सी साल तक आपको पर मंथ एक लाख रुपया मिल, मिलने के लिए ये कॉर्पस सफिशिएंट।
हम्म।
वैसे ही नॉन मेट्रो सिटी है जिसमें हम एज्यूम करते हैं कि वहां पे मिनिमम पचास हजार पचास हजार पर मंथ तो आदमी को लगेगा
<clears throat> जी। हम्म।
एज पे पहुंचने के बाद, तो उनको SIP thousand rupees one thousand seventy rupees की SIP करके भी वो अपना रिटायरमेंट गोल प्लान कर सकता है। सो, सबसे बड़ी बात है छोटा छोटा निवेश करके कंपाउंडेड करते रहते हैं हम, उसको डिस्टर्ब नहीं करते, वो पैसा हम बीच में नहीं उठाते तो वो बहुत बड़ा बन जाता है।
हम्म।
और वही पावर ऑफ compounding बोलते हैं जो हमारे निवेशक को उसका फायदा लेना चाहिए। सो साठ साल के आप जब बनोगे तो उस टाइम पे आपके पास मेट्रो में आप रह रहे हो तो आपके पास एक करोड़ चार लाख का कॉर्पस क्रिएट हुआ होगा और नॉन मेट्रो में थाउजेंड रुपीज का SIP करते हो तो फिफ्टी टू लैक्स अप्रोक्सीमेटली आप क्रिएट जनरेट कर सकते हो, जिससे आपका मंथली एक्सपेंसेस आप निकाल सकते हो।
हम्म। हम्म।
तो रिटायरमेंट प्लानिंग बहुत जरूरी है, लाइफ बहुत अनसर्टेन है, ऐसे सिचुएशन में फाइनेंशियल प्लानिंग जिसमें हाउसिंग और रिटायरमेंट, जिस तरीके से आपने पूछा है ये क्वेश्चन, ये बहुत जरूरी है, हर एक इन्वेस्टर्स को सोचना चाहिए और उसका प्लानिंग करना चाहिए।
हम्म। बिल्कुल सर, ठीक है सर। इसी के साथ अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। जिस तरीके से अभी हमने सर स्मॉल और मिड कैप के स्टॉक्स में गिरावट देखी है, तो क्या लग रहा है आपको कि स्मॉल और मिड कैप से क्या आप दूरी बना लेनी चाहिए, क्या रणनीति अपनाएं अपने निवेशक?
सो uh, यहाँ पे मैं कहूंगा कि लास्ट बारह महीने में हमने देखा है कि मिड कैप में सिक्सटी परसेंट का बढ़ोतरी आया है, स्मॉल कैप में सेवेंटी फोर परसेंट का बढ़ोतरी आया है और लार्ज कैप में ट्वेंटी सेवन परसेंट का बढ़ोतरी आया है।
हम्म।
बट भारत की जो आज की जो सिचुएशन है, आज की जो परिस्थिति है, हम पाँच साल का होराइजन लेते हैं तो इसमें ग्रोथ आना ही है। भारत के फंडामेंटल बहुत स्ट्रांग है, रेवेन्यू कलेक्शंस बहुत अच्छा है, पीएलआई है, नए नए सेक्टर्स खड़े हो रहे हैं, जैसे एनर्जी, ग्रीन एनर्जी सेक्टर खड़ा हो रहा है, you know defence खड़ा हो रहा है। ये ये जो सेक्टर्स खड़े हो रहे हैं और भारत का जिस तरीके से ग्रोथ हो रहा है, मुझे नहीं लगता है कि हमें पाँच या सात साल का होराइजन है तो अभी हमें डरने की जरूरत है। हाँ, हम एसेट एलोकेशन को बनाए रखना चाहिए, नया जो भी पैसा निवेश कर रहे हैं वो हम लमसम नहीं डालें, बट हम लोग SIP के थ्रू इन्वेस्ट करें।
हम्म।
और लार्ज कैप और बैलेंस एडवांटेज फंड ऐसे कैटेगरी है जिसमें आपको लमसम अभी डालना है तो आप डाल सकते हो। अगले पाँच छह महीने मार्केट में ये उतार चढ़ाव कंटिन्यू रहेगा, बट उतार चढ़ाव को हमें दुश्मन नहीं समझना है, हमें दोस्त की तरह बिहेव करना है।
हम्म। बिल्कुल। लेकिन सर आपने अभी कहा कि पाँच से छः महीने तक ये उतार चढ़ाव जारी रहेगा। जो सर एकदम न्यू है mutual funds में और अभी चाह रहे हैं कि अपना अपना नया नया पैसा वो लगाएं, तो वो किस तरह से अप्रोच करें?
तो SIP या आप अभी तो एसटीपी का भी फैसिलिटी अवेलेबल है।
सर मैं चाहूँगी एक बार एसटीपी भी, एसटीपी हमारे दर्शकों को थोड़ा बता दें कि क्या है ये।
जरूर।
हम्म।
तो एसटीपी का मतलब है सिस्टमेटिक ट्रांसफर प्लान। सो आप जब भी फेज में इंस्टॉलमेंट में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो Mutual Fund में, तो आप एक SIP थ्रू कर सकते हो, जिसमें SIP में हर महीने हर वीक जो भी फ्रीक्वेंसी आप सिलेक्ट करते हो वो आपके बैंक अकाउंट से डेबिट होके Mutual Fund में निवेश हो जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
सिमिलरली आपके पास लेट से 25 लाख का कॉर्पस है, आपको बाजार में डालना है, बट आपको लमसम नहीं डालना है, आपको फेज मैनर में इंस्टॉलमेंट में डालना है, तो आप कैसे करोगे?
हम्म। हम्म।
तो आप उसको कोई लिक्विड या ओवरनाइट स्कीम में आप निवेश कर सकते हो 25 लाख, जिसमें आपको लिक्विड या ओवरनाइट का डेट स्कीम का जो बोलते हैं वो रिटर्न मिलेगा, और उसमें आप Mutual Fund को इंस्ट्रक्शन दे सकते हो कि मेरा मंथली या वीकली या डेली इतना अमाउंट वो इक्विटी स्कीम में इन्वेस्ट होना चाहिए।
हम्म।
सो Mutual Fund आपके लिक्विड या ओवरनाइट से वो स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शन देके हर महीने इतना इंस्टॉलमेंट्स में आप में डेबिट करके वो इक्विटी में इन्वेस्ट करेगा। सो बाजार में जो उतार चढ़ाव है, ups and downs, ups and downs, volatility के साथ आपकी दोस्ती हो जाएगी जब आप इंस्टॉलमेंट में इन्वेस्टमेंट करते हो, क्योंकि कभी मार्केट अप, कभी डाउन, कभी डाउन।
हम्म। हम्म। हम्म।
सो 25 लाख लमसम इन्वेस्ट करने के बजाय आप ये एसटीपी रूट थ्रू कर सकते हो।
हम्म। हम्म। हम्म।
बिल्कुल सर, तो ऐसे अप्रोच अभी करना चाहिए। सर, यंग इन्वेस्टर्स को क्या सलाह रहेगी आपको?
सो यंग इन्वेस्टर्स अभी जो न्यू मिलेनियम है, आंकड़ा दिखाता है कि Mutual Fund और शेयर बाजार में इन्वेस्ट जो नए इन्वेस्टर्स आ रहे हैं उसमें 21 से 25 साल के एज वाले इन्वेस्टर सबसे ज्यादा है।
हम्म हम्म। हम्म।
सो इन्वेस्टर में एजुकेशन बहुत है, बट मेरा मानना है आप जब भी फाइनेंशियल प्लानिंग करो अपने financial advisor की राय जरूर ले। आपका क्या फाइनेंशियल गोल है, आप कितने पीरियड के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हो।
हम्म।
आप एक साल के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हो तो इक्विटी Mutual Fund को मत देखिए, आप डेट या लिक्विड या ओवरनाइट को देखना चाहिए। आपका तीन साल का होराइजन है, आप ज्यादा रिस्क लेना नहीं चाहते हो तो आप बैलेंस एडवांटेज फंड में इन्वेस्ट कीजिए जिसमें थोड़ा इन्वेस्टमेंट डेट में होता है और इक्विटी में होता है। तो निवे जो यंग इन्वेस्टर्स है उनको ये एजुकेशन लेना बहुत जरूरी है कि कौन से Mutual Fund सही है। लेट से आपका पांच साल दस साल का होराइजन है तो आप इक्विटी में जरूर डालें, बिकॉज दस साल के होराइजन में आपको बहुत अच्छा कॉर्पस मिलेगा और आपको रिस्क एडजस्टेड रिटर्न भी बहुत अच्छा मिलेगा।
हम्म। हम्म।
Mutual Fund और सेबी ने बहुत सारी कैटेगरीज बनाई है जिसका बहुत प्रॉपर डिस्क्लोजर करते हैं mutual funds. आप जब भी स्कीम इंफॉर्मेशन डॉक्यूमेंट या की इंफॉर्मेशन मेमोरेंडम देखते हो तो आपको बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिलती है कि मेरा ये पैसा कहाँ लगने वाला है, कौन से सेक्टर है, लार्ज कैप है, मिड कैप है, स्मॉल कैप है, सेक्टरल फंड्स है, बहुत सारी जानकारी आपको उनसे मिल सकती है।
हम्म।
सो, मेरा मानना है यंग इन्वेस्टर्स को निवेश करना चाहिए, करना ही चाहिए, बट आप प्रॉपर फाइनेंशियल प्लानिंग करके एसेट कीजिए।
हम्म। हम्म।
आपको कोई पैसा सिक्स मंथ्स के बाद जरूरी है वो आप इक्विटी में मत लगाइए, नहीं तो क्या होगा आपको वो टाइम पे विड्रॉ करना पड़ेगा, हो सकता है उस टाइम मार्केट की सिचुएशन फेवरेबल नहीं हो, सो आपको लॉस भी हो सकता है।
हम्म। हम्म।
तो ये रिस्क मार्केट समझ के टाइम होराइजन देख के यंग इन्वेस्टर को इन्वेस्ट करना चाहिए।
बिल्कुल।
उनके पास बहुत लंबा समय है, वो अपना रिटायरमेंट प्लानिंग भी बहुत अच्छी तरह से कर सकते हैं, पावर ऑफ compounding का फायदा भी वो ले सकते हैं।
हम्म। बिल्कुल सर, वॉरेन बफे ने भी कहा था कि जब से आप कमाना शुरू करते हैं तब से ही इन्वेस्टमेंट भी शुरू करते हैं। हाँ, लेकिन सर आ, हमारा पोर्टफोलियो कैसा होना चाहिए? वास विथ डिफरेंट फ्लावर्स और या सिर्फ एक ही चीज़ पे हमें फोकस करना चाहिए, या लार्ज कैप, या फिर कैसा सर पोर्टफोलियो मैनेज कैसे करें हम?
सो पोर्टफोलियो डाइवर्सिफाइड होना बहुत जरूरी है। आप Mutual Fund पर से बोलो तो मैं आ, ऐसे सजेस्ट नहीं करूंगा कि प्योर आप लार्ज कैप में इन्वेस्ट करो या प्योर स्मॉल कैप में करो या खाली फक्त और फक्त आप इक्विटी Mutual Fund में ही करो।
हम्म। हम्म।
मैं सजेस्ट करूंगा आपका डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो होना चाहिए आपके एज के हिसाब से और रिस्क एपेटाइट के हिसाब से।
हम्म।
आपका 50 परसेंट से 70 परसेंट तक large cap, mid cap, small cap में इन्वेस्ट होना चाहिए और 25 से 30 परसेंट इन्वेस्टमेंट आप डेट साइड भी कर सकते हो, बिकॉज़ डेट साइड आपको मार्केट के उतार चढ़ाव में थोड़ा बैलेंस करेगा, आपका रिस्क थोड़ा कम हो जाता है।
ठीक है, रिस्क कम होता है। लेकिन सर अभी जैसे हमने ट्रेंड देखा कि स्मॉल कैप कुछ दिनों से अभी तो हाल में गिरे हैं, लेकिन उससे पहले सर काफ़ी अच्छा ज़्यादा रिटर्न दे रहे थे और ये न्यूज़ ड्रिवन भी था, तो काफ़ी इन्वेस्टर्स को लगा कि इसमें पैसा लगाना उनके लिए सही साबित होगा। इसको कैसे देखते हैं आप?
सो, ये ये अभी हमने देखा है, बट ये बहुत पहले से हो रहा है। हमने ये अगले 2008 में भी देखा है, पास्ट में भी हमने काफी बार देखा है कि स्मॉल कैप स्मॉल कैप और मिड कैप का जो निवेश है वो हाई रिस्क हाई रिटर्न है।
हम्म। हम्म।
स्मॉल स्मॉल कैप में जितना ज्यादा रिटर्न आता है उतना ही ज्यादा रिस्क है। ओके, सिमिलरली मिड कैप में भी ऐसा है, जितना ज्यादा रिस्क है जितना ज्यादा रिटर्न भी ले सकते हो।
हम्म।
सिमिलरली लार्ज कैप थोड़े स्टेबल है। सो इन्वेस्टर्स को एसेट एलोकेशन बहुत जरूरी है और जब आपका इन्वेस्टमेंट का होराइजन पांच से दस साल का है तो आपको ये उतार चढ़ाव जो हो रहा है उसको छोटे छोटे उतार चढ़ाव को हमें नहीं देखना चाहिए, लॉन्ग टर्म देखना चाहिए।
हम्म। हम्म।
बट जब आपका फाइनेंशियल गोल अचीव होने को है, आपका फाइनेंशियल गोल अगले एक दो साल में हो रहा है अचीव, या आपका फाइनेंशियल प्लानिंग कंप्लीट हो रहा है, उस समय आपको स्मॉल और मिड कैप से एग्जिट लेके आपको लार्ज कैप या बैलेंस एडवांटेज फंड तरफ जाना चाहिए।
हम्म। हम्म।
ये फाइनेंशियल अंडरस्टैंडिंग और फाइनेंशियल बिहेवियर, सी हमारा है ना बिहेवियर फाइनेंशियली बहुत मैच्योर्ड होना जरूरी है।
हम्म।
मार्केट उतार चढ़ाव से हम रिएक्ट करना नहीं चाहिए, हमें रिस्पॉन्ड करना चाहिए। सो फाइनेंशियल प्लानिंग है और टाइम होराइजन है, सो उस हिसाब से आप लार्ज कैप, मिड कैप, अभी तो लार्ज और मिड कैप भी कैटेगरी अवेलेबल है, एक मल्टी कैप है, फ्लेक्सी कैप सबसे बढ़िया है।
हम्म। हम्म।
फ्लेक्सी कैप कैटेगरी में फंड मैनेजर मार्केट की सिचुएशन देख के वो एसेट एलोकेशन करता है।
हम्म। हम्म।
सो लेट से आज के समय में स्मॉल कैप मिड कैप ज्यादा वॉलेटाइल है, सो फंड मैनेजर पे वो फ्लेक्सिबिलिटी से वो अपना इन्वेस्टमेंट एलोकेशन लार्ज कैप की तरह ज्यादा बढ़ा सकता है।
हम्म।
सो, मैं जरूर कहूंगा जो इन्वेस्टर्स इक्विटी में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं और स्मॉल कैप मिड कैप का जो वॉलेटिलिटी अभी हम देख रहे हैं लास्ट एक दो महीने से, जो अगले पांच महीने भी दिखने को आ, दिखेगा, तो वो समय में फ्लेक्सी कैप इक्विटी में इन्वेस्टमेंट के लिए बहुत अच्छा ऑप्शन है।
हम्म। जी।
मल्टी कैप भी हम देख सकते हैं।
हम्म।
मल्टी कैप में एसेट एलोकेशन आपका 25% large cap, 25% equity mid cap और 25% स्मॉल कैप में रहता है। सो मल्टी कैप अच्छा कैटेगरी है निवेशकों के लिए, बट पाँच साल दस साल के होराइजन में भारत में इन्वेस्ट करना, यानी ये अपॉर्चुनिटी हमें मिस नहीं करना चाहिए।
हम्म। हम्म। तो हमें इन्वेस्टेड रहना चाहिए बाज़ार में, mutual funds में, और आपने कहा कि लार्ज कैप की तरफ एक्सपोजर जो है वो बढ़ाना चाहिए और डाइवर्सिफाई रखना चाहिए अपने पोर्टफोलियो को।
सही है।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हितेश जी हमसे बात करने के लिए, biz tak को अपना समय देने के लिए। मुझे पूरी उम्मीद है कि इस पूरे सेशन से हमारे दर्शकों को बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और उनकी पोर्टफोलियो में और इजाफा होगा और वो अपनी मजबूती के साथ अपने पोर्टफोलियो में इजाफा कर सकेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया हितेश जी। मुलाकात होगी आप अगले एपिसोड में फ़ायदे के फंड के में कुछ नए सवाल के साथ। तब तक के लिए बने रहिए biz tak के साथ।